सर आपका नाम?
मेरा नाम HC Pant है।
अरे एक
मैं Delhi offices and establishment employees union का महासचिव हूँ और ये हमारे यूनियन के वर्कर हैं, ये सुपरवाइज़र हैं। इनका जो मसला चल रहा है टर्मिनेशन का चल रहा है, परमानेंसी की मांग के ऊपर ये सब लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। आज इनको 28 दिन धरने पर हो गए हैं, 38 दिन, हाँ 38 दिन हो गए हैं। तो ये सब यहाँ बैठे हुए हैं। समान काम का समान वेतन के लिए भी इनकी मांग है, जिसके लिए हमने ये हैंडबिल छपवा रखे हैं, इसमें पूरी डिटेल हमने दी हुई है। और अभी इन्होंने 64 वर्करों को, सुपरवाइज़रों को टर्मिनेशन कर दिया।
सर टर्मिनेशन करने का क्या कारण है?
कोई कारण नहीं है। उन्होंने ये कहा कि हम 400 नई भर्ती
टर्मिनेट करने से पहले उन्होंने कोई
न, कोई नोटिस नहीं दिया, कोई नोटिस नहीं दिया, टर्मिनेशन कर दिया। 25 तारीख को इन्होंने नोटिस भेजा और 30 तारीख से इनका काम बंद कर दिया। ये सब गैरकानूनी काम कर रहे हैं और इसके खिलाफ हम लेबर डिपार्टमेंट भी गए हुए हैं। अभी हमने लेबर कमिश्नर से भी बात किया और उसके बाद उन्होंने भी 3 तारीख को 11:30 बजे ये राजेंद्र धर हैं यहाँ पर, इन्होंने बुलाया है। और इसके अलावा भी अभी कल जो है ये जो केजरीवाल जी मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने भी हमारे जो सांसद हैं कामरेड तपन सेन CITU के राष्ट्रीय महासचिव हैं, उनको बातचीत के लिए कल बुलाया है सुबह 9 बजे।
कल बुलाया है,
कल बुलाया, उनको भी बुलाया। तो हम बात, अभी कोई आश्वासन कुछ नहीं मिला है।
पहले अभी तक कोई आश्वासन नहीं मिला कि दिल्ली सरकार से आपको।
अभी तो खबर ये आ रही है <clears throat> कि ये जो लोग बाहर हैं इनको टर्मिनेशन नोटिस देने जा रहे हैं, ये हमारे पास खबरें आ रही हैं। बाकी इनको अंदर लेने की अभी तक कोई ऐसी बात कहीं से है ही नहीं।
अगर दिल्ली सरकार आपकी मांगे नहीं मानती है तो आगामी योजना क्या रहेगी?
देखिए, हमारी योजना यह है कि अभी तो 9, 10, 11 3 दिन हम बड़ा अभियान कर रहे हैं पार्लियामेंट पे। 3 दिन का अभियान रहेगा हमारा। हमारी और भी ट्रेड यूनियन है जो साथ आके इस प्रोग्राम को कर रही है, अभी हम उसमें भी लगे हुए हैं। वो बड़ा प्रोग्राम है जिसमें ठेकेदारी के खिलाफ है, बोनस की मात्रा बढ़ाने की बात है, ग्रेजुएटी बढ़ाने की बात है, और ये जो श्रम कानूनों में तब्दीली हो रही है सरकार की तरफ से, मजदूर विरोधी जो नीतियां आ रही हैं, इसके खिलाफ हम देशव्यापी आंदोलन करने जा रहे हैं। ये महापड़ाव 3 दिन हमारा रहेगा जंतर मंतर के पास में पार्लियामेंट पे
लेकिन जंतर मंतर से तो धरना हट चुका है, बिल्कुल सब कुछ वहाँ से बंद है।
है।
जंतर मंतर से बिल्कुल बंद है धरना।
तो सर इमरजेंसी में तो सब बंद हो गया था, तो लड़ेंगे।
चाहे कुछ भी कर लें, हम भी अपना आंदोलन करेंगे। उसके बाद जब कानून ही नहीं रहेगा तो हम किसके लिए लड़ेंगे? जब देश में कानून नहीं रहेगा, मजदूर की आवाज़ उठाने का कोई जगह नहीं रहेगा, तो फिर हम क्या करेंगे? हम तो लड़ेंगे, चाहे जो भी हो, चाहे जेल ले जाएं, क्या करें क्या न करें ये सरकार का काम है। हम आंदोलन करेंगे, लाखों लोग आ रहे हैं, उसकी हम तैयारी कर रहे हैं। हमारे पर्चे हैं, पोस्टर हैं, ये तमाम मीटिंग है जगह जगह, दिल्ली भर में, देश भर में सब चल रहा है। कल भी हमने एक मशाल जुलूस निकाला है भगत सिंह पार्क से, उसमें भी हमने RTO चौक पे मशाल जला करके ये सारी बातें वहाँ बताई हैं जनता को। ये जो जिस मांग पर हम लड़ने जा रहे हैं उसी पर इनकी भी मांग है। ये ठेकेदारी है, ये तो सारे देश में इसको बढ़ा रहे हैं। इसको ख़त्म करने की बजाय चुनाव से पहले वायदा किया हम ठेकेदारी ख़त्म करेंगे, सबको पक्का करेंगे और न्यूनतम वेतन इतना देंगे। 18,000 न्यूनतम वेतन की मांग है सर हमारी, कम से कम 18,000 मिलना चाहिए। दिल्ली सरकार ने 37% न्यूनतम वेतन बढ़ाया था मार्च महीने, 3 मार्च से, मगर आज तक वो पैसा नहीं मिल रहा है गरीब मजदूर को। हाई कोर्ट में मामला चल रहा है, बराबर बहसें हो रही हैं, मगर मजदूरों को वेतन नहीं मिल रहा। 6 महीने 7 महीने हो गए सर। आखिर ये मजदूर जाएंगे कहाँ? ये आए हैं सड़कों पे और जगह से भी ऐसे ही आएंगे और लड़ाई लड़ेंगे अपनी मांग के लिए। जो हमारा बुनियादी अधिकार है उसके लिए हम लड़ रहे हैं, लोगों को जागृत कर रहे हैं, यही हमारा पैगाम है।
माननीय प्रधानमंत्री जी ने जब ठेकेदारी की बात आई, जो विधानसभा के अंदर, राज्यसभा के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर जब क्वेश्चन उठाया ये, तो उन्होंने कह दिया था कि ये तो एक जुमला था।
देखो ऐसा है, गद्दी में आने के बाद वो जुमला ही कहेंगे, वो सच्चाई को छुपा नहीं सकते। लोगों ने जो उन्होंने कहा अच्छे दिन आएंगे, तो अच्छे दिन तो ये सब आ रहे हैं, यही अच्छे दिन थे, हैं?
और उन्होंने ये भी कहा था कि सबका साथ सबका विकास।
और उन्होंने सबका विकास होगा, ये सबका विनाश हो रहा है। इनके बच्चे बेरोजगार, ये बेरोजगार हो गए तो बच्चों की पढ़ाई लिखाई खराब हो गई, घर का सारा सिस्टम इनका खराब हो जाएगा, तो क्या होगा? ये विकास कहाँ हो, तो विनाश हो रहा है, हैं? अरे 2-4 पुल कहीं बना लोगे, बाकी ये जो नीचे से ज़मीन से जो जुड़े हुए लोग हैं, ये
सर ये विकास ये क्या चीज़ है? किसी बच्चे का नाम है या कोई विकास किसी क्या ये सब विकास विकास हिलाते हैं और आज तक विकास नहीं हुआ है।
देखो साहब, विकास तो पूंजीपतियों का हो रहा है, पूंजीपतियों का विकास कर रहे हैं, उनको बैंकों से पैसा उठा उठा के दे रहे हैं। अभी नोटबंदी किया, कितने हज़ार कारखाने बंद हो गए, लाखों मजदूर बेकार हो गए। अभी GST ले आए, हर जगह पर परेशानी लोगों की बढ़ती जा रही है, जेब कट रही है लोगों की आराम से।
किसके पास जाएं? कहीं जाएं भी तो वहाँ ये सब पाबंदियाँ हो रही हैं। कल जंतर मंतर पर सबको उठा दिया, अब कह रहे हैं कि तुम वहाँ नहीं बैठ पाओगे। है रामलीला मैदान मिलता था हमको, हमें याद है 1960 से मैं ट्रेड यूनियन करता हूँ। जब मैं बच्चा था 1960 में मैं पहली दफ़ा लाल झंडा उठाया था मैंने। तो जब से हम देख रहे हैं बहुत सरकारें आई, बहुत सरकारें चली गई, बड़े बड़े आंदोलन हो गए, इमरजेंसी लग गई, सब कुछ हो गया, मगर आज जो हालात हम देख रहे हैं ये अच्छे हालात नहीं हैं। ये देश के लिए शुभ लक्षण नहीं है।
ठीक है सर, thank you.
धन्यवाद।